bahubali don mukhtar ansari की आज गाजीपुर कोर्ट में गवाही होने वाली है, लेकिन गवाही को लेकर कहीं ना कहीं असमंजस की स्थिति है। कोहरा कारण बताया जा रहा है कि आज हो सकता है कि मुख्तार अंसारी की गवाही एक बार फिर न हो, एक बार फिर आगे बढ़े। और ये जो आदेश की कॉपी ABP Ganga के पास है, आप देखिए इसमें साफ तौर पर यह लिखा है कि यहां पर मुख्तार अंसारी को सुरक्षा व्यवस्था के बीच लाया जाए। हमारे साथ उनके अधिवक्ता भी मौजूद हैं। और लियाकत जी, ये जो आदेश की कॉपी है उस वो क्या कहती है, आप लोगों की अपील क्या है, और क्या मुख्तार अंसारी आज कोर्ट में आ पाएंगे गवाही देने के लिए ब्रिजेश सिंह के खिलाफ?
देखिए, माननीय न्यायालय का जो तीन जनवरी पिछली तारीख थी, उसके संबंध में माननीय न्यायालय द्वारा आदेश जो किया गया है, उसमें तो अभियोजन को साक्षी मुख्तार अंसारी को न्यायालय में प्रस्तुत सुनिश्चित कराने के लिए आदेशित किया गया है, लेकिन अभी आने की स्थिति में उहापोह बना हुआ है कि आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कोहरा है रात में और मौसम बहुत ख़राब है और ब्रजेश सिंह के खिलाफ गवाही देना है। ऐसे में उनके जान को खतरा बना हुआ है और हमने दो तारीख को, दो जनवरी को माननीय अपर सत्र न्यायाधीश महोदय, विशेष न्यायाधीश एमपी एमएलए कोर्ट में हमने अर्जी दी थी उनकी सुरक्षा को लेकर, जिस पर माननीय न्यायालय द्वारा आदेश किया गया है कि न्यायालय में संपूर्ण सुरक्षा व्यवस्था हेतु अपर मुख्य सचिव गृह को पत्र प्रेषित किया जाए। तो यहाँ पर आने की स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि अभी कोई निश्चित नहीं है, उनके आने की संभावना पूरी नहीं लग रही है कि आएंगे या नहीं आएंगे। अगर नहीं आएंगे तो माननीय न्यायालय द्वारा अग्रिम तिथि नियत की जाएगी।
लियाकत जी, डर किसका है? और मेरा दूसरा सवाल गवाहों को लेकर है, आखिर गवाह पलट क्यों रहे हैं, क्या वजह है?
देखिए, डर जो है मुख्तार अंसारी को इस बात का डर है कि ब्रजेश सिंह के खिलाफ गवाही होनी है और चूँकि मुख्तार अंसारी किसी सत्ता में नहीं है वर्तमान में और वो पूर्व विधायक हैं, तो वो ब्रजेश सिंह से उनको मतलब डरते नहीं हैं, लेकिन उनको ये सुरक्षा की मांग की गई है उनके द्वारा कि वो सुरक्षित ढंग से जेल से आकर न्यायालय में गवाही दे सकें और सुरक्षित ढंग से यहाँ से वो बांदा जेल पहुँच जाए। इसके लिए वो मत सुरक्षा की मांग उनके लड़के उमर अंसारी द्वारा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस से भी पत्र प्रार्थना पत्र के माध्यम से सुरक्षा की मांग की गई है और यहाँ पर भी श्रीमान अपर सत्र न्यायाधीश महोदय से भी हमने भी आवेदन किया है कि उनको सुरक्षा दिया जाए, क्योंकि एक निहत्था आदमी गाड़ी में आ रहे हैं तो उनको तो सुरक्षा नहीं मिलेगी तो गवाही नहीं दे पाएँगे तो ऐसे में अभियुक्त को उसका लाभ मिलेगा। इसलिए वो सुरक्षित ढंग से गवाही देने के लिए सुरक्षा की मांग कर रहे हैं।
गवाह पलट रहे हैं। एक गवाह अगर कहें तो पिछली तारीख को कहीं ना कहीं वो गवाही नहीं दे सके जो उनको याद था। इसके पीछे क्या कहीं डॉन को लेकर साजिश तो नहीं चल रही है, कोई पीछे तो नहीं है, इसके क्या कहना है?
देखिए, गवाह जो पलट रहे हैं तो आपको इससे संबंध में एक बात मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि ये जो घटना है पंद्रह जुलाई 2001 की है और आज से लगभग जो है इक्कीस वर्ष पुरानी घटना है। तो कोई भी मुकदमे में इसमें ब्रजेश सिंह के मुकदमे में भी जो गवाह तौकीर अहमद का बयान हुआ है और उन्होंने नाम लेने से ए, मतलब नाम नहीं लिया है, तो इसके पीछे आपको मैं बताना चाहता हूँ कि न्यायालय में जो भी गवाह आते हैं और भी मुकदमे में, इस मुकदमे में भी जो भी गवाह आते हैं, तो आदरणीय जिलाधिकारी महोदय महोदया द्वारा एडीजीसी महोदय से ये जवाब तलब होना चाहिए कि इस मुकदमे में गवाह अभियुक्त का नाम एक सौ इकसठ में जब लिए हैं तो न्यायालय में नाम क्यों नहीं लिए, इसके पीछे क्या कारण है। शासन द्वारा मैं यह स्पष्ट करना चाहता हूँ कि शासन द्वारा जो भी एडीजीसी महोदय न्यायालय में नियुक्त होते हैं तो उनकी ये रिस्पांसिबिलिटी होती है कि कोई भी गवाह आता है तो उस घटना के संबंध में केस डायरी में जो एक सौ इकसठ का बयान आयोग द्वारा दर्ज किया जाता है उसको वो दिखावें, उसको वो बतावें कि ये बयान है आपका और ये गवाही आपकी होनी है, इस घटना कब की है, ये कौन-कौन लोग थे अभियुक्त इसमें, क्या उन इसमें रोल क्या है किस अभियुक्त का, ये सब एक सौ इकसठ का बयान पढ़कर उनको गवाही से पहले बताना चाहिए।
एडीजीसी का कोई सहयोग नहीं था, आपका ये कहना है?
देखिए, मुझे जैसा कि देखने में लगता है, क्योंकि मैं इस केस को हैंडल कर रहा हूँ, तो मुझे मतलब जो मैं देखता हूँ कि इस केस में जो भी गवाह आते हैं उसको केस डायरी का एक सौ इकसठ का बयान न तो दिखाया जाता है न तो पढ़ाया जाता है, जहाँ तक मेरे संज्ञान में है। तो इसके संबंध में आदरणीय माननीय जिलाधिकारी महोदया द्वारा स्पष्ट रूप से इसमें जवाबदेही किया जाना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है।
आपने इसकी आपने इसकी गुहार लगाई है जिलाधिकारी से, आपने अपील की है इसको लेकर?
देखिए, अब आपके समक्ष मीडिया के माध्यम से मैं ये बातें कह रहा हूँ, लेकिन अभी मैं माननीय जिलाधिकारी महोदया से यह बात तो मैं नहीं कह सका हूँ, लेकिन मुझे जो है आपको ये बताना उचित समझा कि गवाह को अगर एक सौ इकसठ का बयान नहीं पढ़ाया गया और वो नाम अभियुक्त का एक सौ इकसठ में लिया और नहीं कोर्ट में ले रहा है, तो आदरणीय जिलाधिकारी महोदया द्वारा इसके संबंध में जवाब तलब किया जाना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है इस केस में कि एक सौ इकसठ के बयान से गवाह क्यों मुकर रहे हैं। और आदरणीय पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा भी इसके संबंध में जांच किया जाना चाहिए कि गवाह जब एक सौ इकसठ में नाम लिए हैं तो कोर्ट में क्यों नहीं नाम ले रहे हैं।
बड़ा सवाल है, बड़े सवाल हैं। और इसके साथ ही आपको बता दें कि आज डॉन की गवाही पर उहापोह की स्थिति है और उनके अधिवक्ता का साफ तौर पर यह कहना है कि जो गवाह पलट रहे हैं कहीं ना कहीं एडीजीसी भी उनका सहयोग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जिस वक्त की घटना है उस वक्त इन्होंने जो बयान दिया था उसे बताया नहीं जा रहा है एडीजीसी द्वारा। लिहाजा जिलाधिकारी भी इस पूरे मामले पर संज्ञान लें और इसके साथ ही जो यहां के पुलिस महकमे के अधिकारी हैं वो भी गवाहों के पलटने की स्थिति का संज्ञान लें। इस वक्त हम गाजीपुर कोर्ट के बाहर मौजूद हैं और आप मौसम देख सकते हैं, यहाँ पर कोहरे की स्थिति है, लेकिन यहाँ पर आज माफिया डॉन मुख्तार अंसारी को गवाही देने के लिए आना है, लिहाजा सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद की गई है। आप देखें यहाँ पर ये पुलिस के जवान तैनात कर दिए गए हैं। इसके साथ ही सामने ये बैरिकेटिंग भी यहाँ पर लगा दी गई है। और इसके साथ ही अगर बात करें तो आज मुख्तार अंसारी की गवाही को लेकर यहाँ उहापोह की स्थिति फिर से देखी जा रही है, क्योंकि कोहरा बड़ा बाधक बन सकता है मुख्तार अंसारी की गवाही में। हालांकि अभी स्थितियां पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है, लेकिन उनके अधिवक्ता लियाकत अली ने ABP Ganga के कैमरे पर बड़ा बयान दिया है। उनका ये कहना है कि मुख्तार अंसारी की गवाही में कहीं ना कहीं जो कोहरा बाधक बन रहा है उसमें एक बड़े इंतजाम की ज़रूरत है, सुरक्षा की ज़रूरत है। इसके साथ ही उन्होंने साफ तौर पे ये कहा है कि जो गवाह पलट रहे हैं, जो गवाह बदल रहे हैं, उन पर भी प्रशासन को ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से एडीजीसी के यहाँ पर पूरी कार्यशैली है, उन कार्यशैली पर भी सवाल उठाए गए हैं और जिलाधिकारी के साथ यहाँ के पुलिस महकमे से ये मांग की गई है कि गवाहों के पलटने पर ध्यान दें, इस पर उचित कार्रवाई करें। अब देखना ये होगा कि क्या आज मुख्तार अंसारी की गवाही यहाँ पर हो पाती है, क्या जो उनके अधिवक्ता की मांग है उन मांगों पर गाजीपुर जिला प्रशासन ध्यान देता है। आखिर गवाहों के पलटने की स्थिति पर जिला प्रशासन किस तरह से अपना संज्ञान लेता है और आगे की स्थिति क्या होती है। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, ghazipur.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।